ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और फिर से वो जो इंसिडेंट हुआ था ड्रेस पे जिसके ऊपर अरबिक लिखी हुई थी, I am sure कि आप लोग बोर होते जा रहे होंगे इसके ऊपर बात करना, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि इसके अंदर जो भी मेजर अपडेट आता है वो मैं आपके सामने लाऊं और हम सारे इसके ऊपर जितनी आवाज़ उठा सकें उठाएं, क्योंकि एथियस्टों ने, और एथियस्टों में मैं ही था सबसे पहले जिन्होंने ये इस ब्लास्फेमी के ऊपर इतनी आवाज़ उठानी शुरू की कि अब मौलवी हजरात भी, पाकिस्तान की जो सोसाइटी है जो पहले इस टॉपिक को टच करते हुए डरती थी, अब खुल के ये जो कल्चर इन्होंने फैलाया है गुस्ताखी का, वो जी दिल आजारी होगी, रोना धोना, वो मजहब के ऊपर कोई बात नहीं करनी, अब इसके ऊपर हल्की हल्की आवाजें निकलना शुरू हो गई हैं। सिर्फ इलीट से ही नहीं, सिर्फ जो आपके लिबरल तबका है उन्हीं से नहीं, पहले तो लिबरल भी नहीं बोलते थे, बल्कि आपकी मौलवी क्लास है उससे भी। अभी जो ये वाकया हुआ उसमें आपने देखा कि किस तरह एक जाहिल मौलवी ने, जिसको खुद पढ़ना लिखना नहीं आता था, उसने कहा कि नहीं नहीं ये कुरानी आयात है, उतारो कपड़े, बुर्का पहन लो। बाद में जब क्लैरिफिकेशन भी आई कि ये कुरानी आयात नहीं है तो उसको वहां पे उल्टा डबल डाउन कर रहे हैं, उल्टा चोर कोतवाल को डांट रहा है। वो लोग क्या कह रहे हैं जी नहीं नहीं कि मिलती जुलती है इसलिए इस पर फिर भी गुस्ताखी का मुकदमा कर दो। वो औरत वहां पे मर सकती थी। तो इसने सारे मुल्क को झंझोड़ा, और झंझोड़ना भी चाहिए था, लेकिन कुछ आपको पता है पागल दिमाग लोग हैं, वो कहते हैं नहीं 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 सही है गुस्ताखी। लेकिन इस कल्चर के ऊपर सबसे पहले हमने, मैंने आवाज उठाई, हाले डरते थे, सॉरी मेरे से पहले सलमान तासीर, उन्होंने लोगों ने उठाई, लेकिन उन्हें अपनी जानें खोनी पड़ी, जिसकी वजह से लोगों ने बात करना बंद कर दिया। पाकिस्तान से इतने लोग भागे वहां से गुस्ताखी के इल्जाम के ऊपर। तो ये बड़ा जरूरी है इसके ऊपर बात करना, क्योंकि अब मौलवी हजरात भी खुलकर इस कल्चर की बुराई कर रहे हैं। तो इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को ज्यादा से लाइक करें, शेयर करें, नीचे कमेंट्स अपने ख्यालात का इजहार। चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो पहला इसके अंदर मेजर अपडेट ये है कि जब उन लोगों ने कहा कि नहीं नहीं ये मिलती जुलती है जी, इसको फिर भी एफआईआर कर दो ब्लास्फेमी की, तो उसके बाद सारी बात है पुलिस वाले जब डरे धमके, उन्होंने कहा यार इसको रफा दफा करो। हमने कहा आपने उससे माफी मंगवाई, माफी किस चीज की मंगवाई? बल्कि जिन्होंने ये काम किया उनको छितर पोला करो, पंजाब पुलिस जिंदाबाद का नारा लगवाओ उनसे। तो हुआ कुछ ऐसे कि ये अब अपडेट आया कि जिन लोगों ने सबसे पहले ये शरारत की थी कि ये गुस्ताखी गुस्ताखी, उनके ऊपर मुकदमा हो गया। So ignoring the pressure mounted by some religious section, यानी कुछ मजहबी लोगों ने पंजाब पुलिस के ऊपर प्रेशर डाला है कि नहीं भाई आप इन लोगों को छोड़ दें जिन्होंने सरतन से जुदा के नारे लगाए। ये पहली दफा हुआ कि जिन लोगों ने सरतन से जुदा के नारे लगाए अब उनकी गर्दन तक भी कानून के हाथ पहुंच रहे हैं, और यही होना चाहिए। ये एवं इन्होंने फैशन बनाया हुआ है कि वो किसी के ऊपर गुस्ताखी का इल्जाम लगा दो आप हीरो बन जाओगे। याद है ना वो जिसने एक बैंक मैनेजर का कत्ल किया था, सिक्योरिटी गार्ड ने बाहर आके भंगड़े डालने लग गया था कि मैंने कत्ल किया, मैं बहुत बड़ा हीरो हूँ। ये इन्होंने कल्चर ऐसा क्रिएट किया। और अभी इसके हवाले से मैं आपको ये मैं ही नहीं कह रहा, अब और बड़े बड़े मजहबी लोग भी कह रहे हैं, उनके ऊपर भी, भी बात करते हैं। बहरहाल एफ आई आर उन सारों के खिलाफ लग गई है और इसके ऊपर यही लिखा हुआ है कि सस्पेक्ट जिन्होंने एक मॉब क्रिएट कर दिया था, क्योंकि गुस्ताखी का इल्जाम लगा दो खुद ही चार पांच सौ लोग इकट्ठे हो जाएंगे, कुछ अंदाजे के मुताबिक तीन सौ से ज्यादा लोग वहां पे इकट्ठे हो गए थे, क्योंकि उनकी जहालत की वजह से वो ये समझे कि ये कुरानी आयात है, जबकि उसके ऊपर सिर्फ नॉर्मल अरबी के वर्ड लिखे हुए थे हलवा। मेरा नहीं ख्याल कि गुस्ताखी के झूठे इल्जाम के ऊपर एफ आई आर या कोई कानून है या नहीं है, लेजिस्लेशन है या नहीं। हमने हमेशा सुना यही है कि जो झूठा इल्जाम लगाया उसके ऊपर भी होनी चाहिए, लेकिन पता नहीं मे बी अगर नहीं है कानून तो शायद अब ये कानून बना दे कि जिसने झूठा इल्जाम लगाया वो कोई तो गिरफ्त हो। जो आपके ऊपर इल्जाम लगा दे गुस्ताखी का, एवं मुंह उठा के गुस्ताखी का इल्जाम लगा दे, वो मारा जाए बेचारा, और ये आगे से हीरो बन जाते हैं कि हमने तो जी रसूल और इस्लाम की खिदमत की है। तो बहरहाल इसके ऊपर हमारे मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने भी बयान दिया और वो भी बेचारे प्रॉब्लम में आ गए हैं। तो मैं ये पहले बता दूं, मुफ्ती तारिक मसूद साहब आपको सलाम है, ये जो आपने काम किया, बहुत सारे उलमा जो है बात नहीं करते, बहुत आम लोग तो बिल्कुल ही डरे रहते हैं। कोई हल्की फुल्की अगर कोई आवाज निकलती भी है तो वो हमारे एथियस्टों की तरफ से निकलती है, हम ही इसके ऊपर दबा के आवाज निकालते हैं, बाकी तो बेचारों की किसी की आवाज नहीं निकलती। और सबसे पहले हम लोगों ने आवाज निकालनी शुरू की कि कोई नहीं, ये ये बदमाशी अब नहीं चलेगी। तो अब देखा देखी हौसला पड़ा रहा, तो बहुत अच्छी बात है। पहले भी आप लोगों ने इस तरह की बात की भी है, लेकिन इस दफा आप इसकी जड़ तक जा रहे हैं। तो जरा देखते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने क्या फरमाया।
हमारे कुछ मजहबी स्कॉलर्स हैं जिन्होंने जज्बाती तकरीर कर करके लोगों का ये दिमाग बनाया। ये वो एक्सट्रीम लेवल पे पहुंचे हुए हैं जो इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं पूरी दुनिया में। अब सोचिए उस खातून का कत्ल कर दिया जाता है या मार दिया जाता है, हम क्या ऐसे पाकिस्तानी दुनिया को क्या मुंह दिखाने के काबिल नहीं होते। पहले हमारी हरकतें देख लें आप।
आप जो अभी भी मुंह नहीं दिखा सकते मुफ्ती साहब, आप तो बाहर जाते फिरते रहते हैं, आपको तो पता ही होगा कि किस तरह पाकिस्तानियों को देखा जाता है। But anyway I respect the sentiment.
इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि उस खातून से माफी मंगवाई गई। ठीक है, माफी मंगवाने वालों ने तो उस वक्त
ये बात इन्होंने की है, ये पहली दफा किसी ने किया है कि माफी मंगवाई, यानी you have to double down in the other direction.
कोशिश ये की कि किसी तरह ये जुनूनी और जो पागल किस्म के लोग जमा हुए हैं इनको किसी तरह हम यहाँ से भगाएं। उन्होंने तो इस कोशिश में उस खातून से माफी मंगवाई, वरना हकीकत में उस खातून का माफी मांगना बनता नहीं है, बनता उन लोगों का माफी मांगना है जिन्होंने उसको टॉर्चर करने की कोशिश की।
और इनको जुनूनी पागल का
अल्लाह ताला हमारी हिफाजत करे और ऐसे इस जिन लोगों ने इस तरह की प्रोडक्ट तैयार किया ना, जिन
जिन लोगों ने इस तरह की प्रोडक्ट तैयार की है ना, यही जिन्होंने बनाया गुस्ताख रसूल, सरतन से जुदा वगैरह वगैरह, उनके ऊपर अल्लाह का अजाब है, ये दुआ करनी।
किस्म के मौलवियों ने, जो जज्बाती किस्म के बददिमाग मौलवी हैं जिनके पास दीन का इल्म नहीं है, जो इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, जिन लोगों ने ये प्रोडक्ट तैयार की मजहबी स्कॉलर्स ने, अल्लाह उन मजहबी स्कॉलर्स को भी हिदायत दे।
तो इसी हवाले से मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से कमेंट करके उन एतराज़ात का जवाब दिया। कमेंट में ये लिखा गया था कि मैं मुफ्ती साहब का एडमिन उनके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से ये मैसेज लिख रहा हूँ कि मुफ्ती साहब ने तहरीक लब्बैक वालों को कुछ भी नहीं कहा, सिर्फ इतना कहा है कि कुछ लोग लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा लगा रहे।
और ये एंड में उन्होंने खैर फिर उनको डिस्क्लेमर देना पड़ा, माफी मांगनी पड़ी, क्योंकि टीएलपी वाले आपको पता है कि उनका एक ही काम है, वो पहले खादिम रिजवी होता था, उसका साद रिजवी उसका करता धरता टीएलपी का, तो वो क्या करता, वो एक आधे जुनूनी को छोड़ देता लोगों को, तो इस तरह धौंस से डराते हैं। तो इस तरह मुफ्ती तारिक मसूद ने बयान तो बड़ा दे दिया कि इस तरह के जुनूनी मौलवियों ने जिस तरह की ये पौध तैयार की है, इसमें एक ही है लब्बैक या रसूल अल्लाह गुस्ताख रसूल की सजा सरतन से जुदा, इसको किसने, किस पार्टी ने इसको, इस नारे को आम किया? टीएलपी ने। तो मुफ्ती तारिक मसूद ने सीधा उनको निशाना बनाया, लेकिन अब वो बाद में चूंकि फिर ये बदमाशी करते हैं, धौंस देते हैं, इस वजह से इन्होंने उनको डराया, तो उन्होंने थोड़ा सा वो you know disclaimer दे दिया माफी मांगने वाला। लेकिन आगे हमारे राजे ने भी बयान दिया, जरा सुनिए, राजे ने मुझे लगा अच्छा बयान दिया, लेकिन एंड में फिर राजे ने अपनी शक्ल की तरह की ना चवल मार दी एंड।
इसलिए मुफ्ती साहब के क्लिप को गलत रुख देने की कोशिश ना करें। इसी वाक़े पर बात करते हुए कैसर अहमद राजा साहब ने भी इस वाक़े की सख्त मजम्मत की।
यार भाई, ये राजे का साहब आपको बोलता हुआ अच्छा लगता है ऐसी शक्ल के साथ?
यानी हम इस्लाम की न सिर्फ ये कि रुसवाई को चुप करके देखते रहें, बल्कि उसकी रुसवाई का सबब हम बनते रहें। वो श्रीलंकन मैनेजर का वाक़या हो, वो अपना ये जड़ांवाला का वाक़या हो,
मिशाल खान का वाकया हो, लाइनें लगी हुई हैं। I think उन्नीस सौ नब्बे के बाद से छियासी मॉब लिंचिंग्स हो चुकी हैं पाकिस्तान में गुस्ताखी के नाम।
जो चीज़ हमें समझ नहीं आती उस पर हम वायलेंस पे आ जाएंगे। That's religion. किस दिन आपको अपने घरों में तालीम दी गई थी? मैं भी उतने मुसलमान हूँ, आप भी उतने मुसलमान हैं, मुझे पता है आपको नहीं दी गई, मुझे भी नहीं, लेकिन फिर ये गुस्सा किस चीज़ का? I understand there are psychological reasons. एक ऐसा दीन जो आपको सुनी सुनाई बात आगे फैलाने की भी इजाजत नहीं देता, और इसलिए इजाजत नहीं देता कि वो झूठ होगी, तो वो आपको ये इजाजत देगा कि सुनी सुनाई बात पे आप चढ़ दौड़ेंगे, आप वायलेंस इंसाइट करना शुरू कर दें। आप दीन की खिदमत दीन के असूलों को तोड़ के नहीं कर सकते, जितना मर्जी इस पर अप्लाई करें। ये ज़ातियात का मामला नहीं है, ये ज़ाती कोई आरा का मामला नहीं है। हमने क्या करना है, ये दीन नहीं फैसला। तो ये जरूरी है कि दीन की जगह का हम ही सबब बनते रहें हर वक्त। ये रवैया है जो आप विरासत में अपने बच्चों को देना चाहते हैं।
मज़ीद
इसके ऊपर बड़ा कुछ कहा जा सकता है, लेकिन मैं कहूंगा नहीं, because जो ये सेंटिमेंट देना चाह रहे हैं, मैं चाहता हूं कि वो सेंटिमेंट आम हो जाए। अगर मुसलमान यही समझ लें कि इनके मजहब में मॉब लिंचिंग, गुस्ताखे रसूल या जो गुस्ताखी करते हैं उनको मारना उनकी इजाज़त नहीं देता, तो ठीक है, ये समझ लो, लेकिन लोगों को मारना मत।
इसी वीडियो में आगे कैसर अहमद राजा साहब ने अपना ज़ाती ओपिनियन ये दिया कि हमारी इस्लामी बहनों को भी ऐसे लिबास पहनने से गुरेज करनी चाहिए।
मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि इस तरह का लिबास माशरे में नहीं पहनना चाहिए कि जहाँ से गलत फहमी हो सके कि शायद ये इससे कुछ गलत नतीजा निकल आए, किसी और की दिल आज़ारी हो जाए।
ये ये चवल मार दी।
बहैसियत मुसलमान मुझे कोई ऐसा लिबास नहीं पहनना चाहिए जिसमें अगरचे कुछ गलत ना हो, लेकिन किसी क्रिश्चियन पाकिस्तानी, किसी हिंदू पाकिस्तानी, इवन पाकिस्तानी ना भी हों, किसी भी मुल्क के हों, उनकी दिल आज़ारी का वो बायस बन सकती हों, मुझे उस चीज़ से इज्तनाब करना चाहिए।
तो ये बोंगी मार दी राजे ने एंड में, और इस बेवकूफ को ये नहीं पता यही वो सेंटिमेंट है। जब आप ये कह देते हैं ना कि अगरचा आप ये ना कर रहे हो लेकिन बेहतर ये है कि आप ना करें, तो फिर उसका नतीजा ये निकलता है कि आपने उस एक्शन को लिजिटिमाइज कर दिया है जो उसके रिस्पॉन्स में हो। ये ऐसे है कि अगरचा बेहतर है, कोई गलत बात नहीं है कि आप महंगी घड़ी पहन लें या महंगी गाड़ी रख लें, लेकिन बेहतर ये है कि आप ना महंगी घड़ी पहने या गाड़ी अच्छी ना चलाएं, क्योंकि इससे लोगों को दिल के अंदर कुछ हो सकता है और वो आपको लूट खसूट लेंगे, और जब वो लूट खसूट लेंगे तो उनको कहेंगे ये कि लूट खसूट की गलत हुई, कि बेहतर ये है कि आप ना करें। को ये नहीं पता कि यही वो सेंटिमेंट है कि हमारी मजहबी दिल आजारी हो गई, हमें बड़ा बुरा लगा, जिसकी वजह से लोग इस स्टेज पर पहुंच चुके हैं। बजाय इसके सिर्फ एक मैसेज दिया जाता, चोरी के ऊपर भी एक मैसेज दिया जाता है कि हम तुम्हें सजा देंगे अगर चोरी करोगे, कोई इफ्स एंड बट्स नहीं है, अगर मेरा दिल ललचा रहा था, ये हो रहा, कोई इसके ऊपर नहीं है। इस तरह दिल आजारी हो रही थी तो अपने दिल पे काबू रखो, ये मैसेज होना चाहिए। ये दिल है कि मानता ही नहीं। इस मुल्क में यही कह कह के शाह से ज्यादा शाह के वफादार हो हो के आप इस नहज पे पहुंच चुके हैं। अगर आपने एक म्याना रवि रखी होती, क्योंकि मुआशरे कभी भी एक जगह पे साकिन नहीं रहते, या तो वो इवॉल्व करते रहते हैं या वो डिवॉल्व करते रहते हैं। पाकिस्तान ऑब्वियसली डिवॉल्व होता गया, लेकिन मजहबी सोच में इवॉल्व होता गया कि हाँ भाई पहले बात कहाँ से शुरू होती, बात यहाँ से शुरू होती, गुस्ताखी नहीं होनी चाहिए, कोई गंदी किताब नहीं लिखनी चाहिए। वैसे ठीक है, हल्का फुल्का अगर कोई आप तनकीद कर सकते हैं वो करने की इजाजत होनी चाहिए। पहले बात यहाँ से शुरू होती है, फिर एंड में बात यहाँ पर आकर रुकती है कि आप बेशक गुस्ताखी ना कर रहे हो, लेकिन अगर हमें ऐसा लगे भी कि आप गुस्ताखी कर रहे हैं, आप कर नहीं रहे लेकिन हमें लग रहा है कि आप गुस्ताखी कर रहे हैं, फिर भी मॉब इकट्ठा कर दो। ये वो सोच इस तरह डिवॉल्व करके यहां तक आती है, और राजे जैसे लोग इसको लिजिटिमाइज करते हैं बाय सेइंग अगेन, राजे का पहला मैसेज होता है, you could argue on that, लेकिन जो उसका मैसेज है you should only go by जो वो अपने मुंह से कह रहा है, विदाउट डिसएग्रीइंग विद that. अगर आपका वो बिलीफ है कि इस्लाम में गुस्ताखों की सजा इस तरह नहीं है तो ठीक है, आप उसको आम करें, you should have done a full stop after that. लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा नहीं करना चाहिए। अब ये देखें, अब, अब उस औरत को क्या पता था कि उसने एक कुवैत से खरीदा हुआ, असल मुसलमानों के मुल्क से खरीदा हुआ ड्रेस जिसके ऊपर अरबी में हलवा लिखा हुआ है, उसके वहम गुमान में भी नहीं होगा कि लोग इसको as a Quranic verses interpret कर लेंगे। और ये ही वो मसले की जड़ है कि आपको पता ही नहीं है कि आपका कौन सा अमल ऐसा है जो गुस्ताखी के जुमरे में आ जाएगा। फिर राजा की वीडियो मैंने चलाई है, राजा जहां पे कह रहा है मेरे अंदर रूह मोहम्मद है और ये गुस्ताखी है, पाकिस्तान जैसे मुआशरे में ये गुस्ताखी है, वो किसी ने तवज्जो नहीं डाली तो तुम बच गए। तो तुमने लोगों को इतना बट हर्ट और सेंसिटिव कर दिया हुआ है। वो नीचे किसी ने कमेंट लिखा हुआ था कि इस्लाम की प्रॉब्लम ये है कि इसकी तारीफ भी बंदा कर रहा हो तो वो भी डर लगता है कहीं वो गुस्ताखी ना हो जाए। तो आप जब ये सेंटिमेंट देंगे ना कि शायद अब अंदेशे के ऊपर भी कुछ ना कुछ हो सकता है, तो अंदेशे में तो कुछ भी हो सकता है, लोगों को पता ही ना हो। जैसे इस औरत को पता ही नहीं था, उसको क्या पता कि इसको लोग ऐसे इंटरप्रेट करेंगे। तो ये वो नजरिया है, ये वो सोच है जो राजे जैसे चवल लोगों ने आम की है और उसके नतीजे में आप देख लें पाकिस्तान आज चांद पर पहुंच गया हुआ है, दुनिया की सबसे अजीम मुल्क पाकिस्तान बन गया, सबसे बड़ी जीडीपी हमारी है, सबसे ज्यादा ताकतवर फौज हमारी है। ओए हो हो, ये हाल है इनका। तो बहरहाल अच्छी खबर इसमें यह है कि जो मुफ्ती तारिक मसूद है उन्होंने अच्छा बयान दिया, लेकिन बाद में ठीक है थोड़ा सॉरी सॉरी करने के बाद में उनको पेश आ गई जरूरत। और इंजीनियर मिर्जा साहब ने मेरा ख्याल एक टेक्स्ट में कहीं पे पढ़ रहा था, उन्होंने कहा था कि वो मुफ्ती तारिक मसूद के साथ खड़े हैं और राजे जैसे बंदे ने अब ये कहना ओए हारिस तुमने तारिक मसूद की तारीफ कर दी तो उसकी जान को खतरा हो जाएगा। राजे मैं तुम्हारी भी तारीफ करना शुरू कर दूं फिर। <laughs> Anyway, इंजीनियर साहब ने भी कहा है कि वो मुफ्ती तारिक मसूद के साथ खड़े हैं और मेरा ख्याल ये बड़ा एक खुशाइन स्टेप है कि इस मौके ने आलमों को, पाकिस्तान के दीनी उलमा को भी मजबूर किया कि इसके ऊपर बात करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके ऊपर बात करना शुरू हो गए हैं। और यही मकसद है एक्टिविज्म का। आज से पाँच साल पहले जब मैंने ये बात करनी शुरू की थी, मैं आपको यकीन से बता रहा हूँ, देखें कोई 2018 में एक भी आपको वीडियो नहीं मिलेगी, ये 2019 में एक वीडियो नहीं मिलेगी जो इस तरह इन लोगों का ठट्ठा उड़ाते थे, जो ये पागल लोग खड़े हो जाते थे गुस्ताखी के नाम पे। तो ये है एक्टिविज्म का मकसद, इसी से मुआशरे आगे जाते हैं और इसी से हमने कंपेल किया इनको कि बोलो इसके ऊपर। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसके साथ लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट्स में अपने ख्यालात के इजहार जरूर करें। अब तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक साइंस हाफिज़। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, Patron बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।